Hello everyone, rule number 37 क्या कहता है? The phrases like it is time, it is high time, it is about time. Okay, ये जब भी आपके फॉलो होते हैं किसी क्लॉज के द्वारा, क्लॉज यानी सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन, ठीक है, तो उस क्लॉज में जो वर्ब होता है वो आपका पास्ट सब्जेक्टिव मोड यूज होता है, यानी आपका वर्ब का सेकंड फॉर्म, ठीक है। वर्ब का सेकंड फॉर्म इसलिए कहते थे कि मोस्टली पास्ट और सब्जेक्टिव मोड में क्या होता है, वी टू ही यूज होता है। एक आपका चीज आपका डिफरेंट होता है इसमें, वो होता है आपका, देखो बी का जो सेकंड फॉर्म होता है वॉज वर होता है। तो जब भी हम पास्ट सब्जेक्टिव मोड की बात करते हैं तो हम वर यूज करते हैं, चाहे वो आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है प्लूरल है, डजेंट मैटर, ठीक है, ऑलवेज वर ही यूज होता है। अच्छा, ये जो स्ट्रक्चर है it is time, it is high time के साथ क्लॉज वाला स्ट्रक्चर कब यूज होता है? ये तब यूज होता है कोई चीज ओवरड्यू है, ओके, मतलब होनी तो चाहिए थी लेकिन अभी नहीं हुई, ओके। तो इसका ये एग्जांपल देख लेते हैं आपका, it is time we go home. तो इसका क्या मतलब है, यह वह समय जब हमें घर जाना चाहिए, ठीक है। बट अगर मैं ये कह रहा हूँ, अच्छा एक चीज को ऐसे समझ लेते हैं, ठीक है, लाइक आप, अ, खेल कूद रहे हैं और आपका एग्जाम कल है, ठीक है, ओके, तो कोई आपसे कहेगा बेटा यह सही समय है कि आप पढ़ लेते थोड़ा सा ताकि आपको कुछ अच्छे मार्क्स मिल जाते, ओके, तो वहां पे वो यही कहेगा आपका it is time you, uh, should study या फिर आपका यू स्टडीड, ओके। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि ये फ्रेजेस और ये क्लॉजेस हम तभी यूज करते हैं जब हमें ये चीज बतानी होती है कि यह समय है, ठीक है, जब आपको ये करना चाहिए, ओके। बट इसका जो अंडरस्टूड मीनिंग होता है वो ये होता है कि आप वो चीज कर नहीं रहे हैं, समझ रहे मेरी बात को, ठीक है। अगर मैं कह रहा हूँ यह सही समय है कि तुम्हें पढ़ना चाहिए, ओके, ताकि तुम अच्छा स्कोर कर सको, तो इसका मतलब है इसका जो अंडरस्टूड मीनिंग है ना कि वो आप कर नहीं है, ओके, वो आप कर नहीं रहे, ओके, बट यू डोंट, इसका अंडरस्टूड मीनिंग हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, it is time we go home, तो इसका क्या होना चाहिए आपका, it is time we went home, ठीक है। एक दो और एग्जाम्पल है वो भी हम देख लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं, उनसे भी रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस बन जाते हैं एग्जामिनेशन में, वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं, ओके। तो एक यहाँ पे आपका इट इज हाई टाइम, देखो अगर हम बात करते हैं इट इज हाई टाइम का तो वही सेंस है, okay, it is high time you clean your room, तो इसका मतलब यह सही समय है, ओके, कि आपको अपना कमरा साफ करना चाहिए, इसका मतलब आप, आप कमरा साफ नहीं कर रहे, ओके, इसका ये अंडरस्टूड मीनिंग है। तो इसका क्या होना चाहिए, यू क्लीन्ड होना चाहिए, वर्ब का सेकंड फॉर्म, ओके। तो it is high time phrase हो गया, यू सब्जेक्ट हो गया, क्लीन वर्ब हो गया, योर रूम नाउन फ्रेज हो गया, जो आपका क्लीन वर्ब का ऑब्जेक्ट है clean what, okay, room noun है, योर आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव है जो रूम नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, तो ये होना चाहिए आपका cleaned, okay. It is about time से भी रिलेटेड एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बनता है, उसको भी हम देख लेते हैं। तो it is about time, okay, Our team win. Okay, तो it is about time है, फिर से वही फ्रेज है आपका। तो यहाँ पे आर टीम विन नहीं होगा, आर टीम वॉन होगा, क्योंकि हमें क्या करना है, हमेशा पास्ट सब्जेक्टिव मूड यूज करना है। After the phrases it is time, it is high time, it is about time, it is right time. Okay, ये भी हो सकता है। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। कुछ क्वेश्चन इनसे रिलेटेड मैं लेके आया हूँ। ओके, दो से तीन क्वेश्चन है, वो आपने क्या करने हैं, होमवर्क में कमेंट करने हैं इनके आंसर। ओके, तो इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर कमेंट करिएगा। मिलते हैं in the next section, till then जय हिंद, जय भारत।